जी हाँ दोस्तों, इस वक्त की बड़ी खबर सिद्धू मूसेवाले जी के हत्या को लेकर आखिरकार पंजाबी गायक Diljit Dosanjh सामने आकर जो है सिद्धू मूसेवाले जी के जस्टिस के लिए आवाज उठाई है। पहली बार कोई पंजाबी सिंगर है जो सिद्धू मूसेवाले जी के जस्टिस को लेकर खुलकर बात की है इंटरव्यू में। क्या कुछ है खबर, पूरी अपडेट हम आपको देने जा रहे हैं। एक एक बात जो है बताएंगे आखिरकार Diljit Dosanjh क्यों गुस्सा हुए, क्यों उनका पारा चढ़ गया सिद्धू मूसेवाले जी के हत्याकांड को लेकर जब उनसे इंटरव्यू के दौरान पूछा गया। दरअसल देवता स्वरूप सिद्धू मूसेवाले जी के केस पर बात करते हुए पंजाबी सिंगर और बॉलीवुड एक्टर Diljit Dosanjh का पारा एकदम से हाई हो गया। उन्होंने कहा है कि सिद्धू मूसेवाले जी के साथ जो घटना हुई है वो सीधे तौर पर सरकार की जो विफलता है वो दिखाती है। Diljit Dosanjh का ये भी कहना है कि जो भी हुआ वो पॉलिटिक्स है और सोची समझी चीज है। इतना ही नहीं, उन्होंने ये भी कहा कि पॉलिटिक्स बड़ी गंदी चीज है, जो इसमें घुस जाता है उसकी हत्या होनी ही होनी होती है। उन्होंने आगे ये भी कहा Diljit Dosanjh ने कि जिसका बेटा मर जाता है उसके माँ बाप पर आखिरकार क्या बीतती होगी, इसकी कल्पना करना भी मुश्किल है। साथ ही ये भी उन्होंने कहा कि ऐसी ट्रेजेडी दोबारा किसी के साथ ना हो, इसके लिए सोचना चाहिए सरकार को। सिर्फ इतना ही नहीं, Diljit Dosanjh ने हाल ही में सिद्धू मूसेवाले जी की हत्या के मामले पर खुलकर बात की। उन्होंने इस दौरान सरकार को आड़े हाथ लेते हुए कहा, ये सौ प्रतिशत सरकार की नालायकी है, ये पॉलिटिक्स है और पॉलिटिक्स बहुत गंदी है, हम किसी को मारने के लिए पैदा नहीं हुए हैं, लेकिन ये सब शुरू से ही होते हुए आ रहा है। कलाकारों को पहले भी मारा गया है, कई कलाकार जो हैं इस चीज़ में बलि चढ़े हैं। मुझे भी शुरुआत में काफ़ी समस्याएं आती थी, लोगों को लगने लगता है कि ये इंसान इतना आगे क्यों बढ़ गया है, ये इतना ज़्यादा कामयाब क्यों हो रहा है, इतने पैसे क्यों कमा रहा है, इसके पास इतना ज़्यादा दौलत क्यों है। लेकिन इस सब में किसी की जान ले लेना सही नहीं है, ये सब सरकार की गलती है। Diljit Dosanjh ने आगे ये भी कहा कि सभी मेहनत करके आगे बढ़ते हैं। मैं अपने अनुभव के आधार पर ये कह सकता हूं कि एक सिंगर कभी किसी के साथ गलत नहीं कर सकता, एक कलाकार कभी किसी के साथ कुछ गलत होते हुए भी नहीं देख सकता, ना कुछ गलत कर सकता है। मुझे ये सब बातें समझ में नहीं आती। दो लोगों के बीच में क्या ही मसला हो सकता है, कोई किसी को क्यों मारना चाहेगा, ये बहुत दुखी कर देने वाली बात है। सोचो किसी का सिर्फ एक बच्चा हो और वो मर जाए तो उसके माँ बाप पर क्या बीतती होगी, हम इसकी कल्पना भी नहीं कर सकते। ये सारी बातें जो हैं सिद्धू मूसेवाले जी के हत्याकांड को लेकर पहली बार पंजाबी गायक Diljit Dosanjh ने अपने इंटरव्यू में ये सारी बातें कही और इस बातों को जो है बहुत ज़्यादा प्रशंसा मिल रही है। आगे आकर पहला कोई पंजाबी गायक है जिन्होंने बढ़ चढ़कर सिद्धू मूसेवाले जी के हत्याकांड में भाग लिया है, जस्टिस में भाग लिया है और उनके माता-पिता, उनके पेरेंट्स को लेकर जो है बातें कही है। आपको बता दें, Diljit Dosanjh ना सिर्फ इतने अच्छे सिंगर हैं, इतना अच्छा गाते हैं, बल्कि वो अंदर से भी बहुत अच्छे दिल के हैं और हम खुद उनके हर एक गानों को सुनते हैं और हम उन्हें देखकर मोटिवेट भी होते हैं। जिस प्रकार वो अपने गानों में चीज़ें डालते हैं उसी प्रकार के वो इंसान हैं। और आज जो है उन्होंने सिद्धू मूसेवाले जी को लेकर बातें कही है, उनके पेरेंट्स को लेकर बातें कही है, खुलकर जो उन्होंने कहा है निडरता के साथ, वो सच में दिल छू लेने वाली बात है। सिर्फ इतना ही नहीं, सा स्वरूप सिद्धू मूसेवाला जी उन 424 लोगों में शामिल थे जिनकी सिक्योरिटी को पंजाब सरकार द्वारा वापस ले लिया गया था।
देव।
आपको ये भी बता दें, सिक्योरिटी छीनने के एक दिन बाद ही 29 मई उस काले दिन को मानसा के एक गांव में गोली मारकर उनकी हत्या कर दी, जो कि जवाहर के गांव है। इसलिए इसमें राजनीति की भी आशंका जताई गई थी। मूसेवाले जी की हत्या की जिम्मेदारी लॉरेंस बिश्नोई के मेंबर Goldy Brar ने ले ली थी और अभी उसके पकड़े जाने की भी बात सामने आई थी, लेकिन अब बताया जा रहा है कि उसका इंटरव्यू आया है और वह पकड़ा नहीं गया है। अब इस इंटरव्यू में कितनी सच्चाई है गोल्डी के आने वाले वक्त में खुलासा होगा, लेकिन अभी आम आदमी पार्टी के सीएम भगवंत मान जी का कहना है कि वह पकड़ा गया है और बहुत जल्द भारत लाया जाएगा गोल्डी। अभी हाल ही में आपको बता दें, Goldy Brar के अमेरिका के कैलिफोर्निया से हिरासत में लिया गया था और दोबारा से जो है उसका इंटरव्यू आया, तब से सभी अचंभित हैं और हैरान हैं कि आखिरकार एक तरफ सरकार ये दावा कर रही है कि Goldy Brar पकड़ा गया है और एक तरफ वहीं उसका इंटरव्यू जो है वो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें उसका फेस तो नहीं दिख रहा है लेकिन उसकी आवाज़ें सुनी जा सकती है, जिसमें वो ये कहता हुआ नजर आ रहा है कि 24 घंटे मेरे पास पिस्टल होती है, मैं पुलिस के हाथ कभी नहीं आने वाला, मरना पसंद करूंगा लेकिन पुलिस के हाथ कभी नहीं आऊंगा। वेल, आप कितना सहमत रखते हैं Diljit Dosanjh के इन बातों को लेकर जो उन्होंने सिद्धू मूसेवाले जी के जस्टिस को लेकर बोला है, उनकी हत्याकांड को लेकर कहा है? जो भी आपके विचार हैं जरूर खुलकर कमेंट सेक्शन में प्रकट कीजिएगा। और कुछ नहीं तो hashtag justice for Sidhu Moosewala ji जरूर लिखिए या फिर hashtag we want justice for Sidhu Moosewala जरूर लिखिए। इन दोनों में से जो भी चीज़ आपको लिखना है और जो भी आपके विचार हैं खुलकर कमेंट सेक्शन में जरूर व्यक्त कीजिए, क्योंकि आपके एक एक कमेंट बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं सिद्धू मूसेवाले जी के को जस्टिस दिलवाने के लिए। तो जरूर खुलकर प्रकट कीजिए अपने विचार कमेंट सेक्शन में। हर latest update के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा, नीचे रेड बटन पे क्लिक करके, जो कि बिल्कुल फ्री है। साथ ही बेल नोटिफिकेशन ऑल पे जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि पल पल की जानकारी दोस्तों सबसे पहले आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।